दोस्तों, खजानों को लेकर हमारे देश में बहुत सी कहानियाँ और किस्से मौजूद हैं, लेकिन आजकल देश में अलग ही खजाने को लेकर चर्चाएँ जोरों पर हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं व्हाइट गोल्ड कहे जाने वाले lithium की। वैसे ये खजाना लोगों को शायद ही आकर्षक लगे, क्योंकि ये सोना चांदी या हीरे के जैसे चमकदार नहीं होता, लेकिन ये खजाना देश के हर नागरिक का भविष्य सुधार सकता है।
ओ गॉड, एक बार दिला दे।
लेकिन दोस्तों, आप सोचेंगे कि आज हम इस खजाने पर बात क्यों कर रहे हैं। अगर आप खबरों से अपडेट रहते हैं तो आपको पता होगा, अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में lithium का बहुत बड़ा भंडार मिला था। लेकिन आज lithium पर चर्चा करना इसलिए भी जरूरी हो गया है क्योंकि इस बार जम्मू कश्मीर से भी बड़ा भंडार राजस्थान में lithium का मिल गया है। जी हाँ मेरे दोस्त, सही सुन रहे हैं आप। वहीं भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी जीएसआई के अधिकारियों ने इस बात की पुष्टि करते हुए मोहर लगा दी है कि राजस्थान के नागौर इलाके में मिला lithium का भंडार हाल ही में मिले जम्मू कश्मीर के भंडार से भी काफी बड़ा है। वहीं एक रिपोर्ट के मुताबिक अधिकारियों का दावा है कि राजस्थान में मिला lithium डिपॉजिट देश की 80 प्रतिशत मांग को पूरा कर सकता है। वहीं दोस्तों, फरवरी में जम्मू कश्मीर में मिला lithium भंडार 5.9 मिलियन टन का था और इसमें हर एक टन lithium की कीमत 57.36 लाख रुपए है। अब आप अंदाजा ही लगा लीजिए जम्मू कश्मीर का भंडार टोटल कितने का होगा और राजस्थान में मिला lithium भंडार इससे भी बड़ा है, जिस पर फिलहाल जांच की जा रही है। अगर आप सोच रहे होंगे कि lithium इतना कीमती क्यों है, तो आपको बता दें कि lithium का इस्तेमाल आपकी इलेक्ट्रिक गाड़ियों से लेकर लैपटॉप और सेलफोन की बैटरी के साथ साथ ग्लास और सिरेमिक इंडस्ट्रीज में किया जाता है। यानी आप कह सकते हैं कि बैटरी से चलने वाला हर उपकरण lithium के भरोसे है और इसलिए भी देश में lithium के भंडार का मिलना भारत की अर्थव्यवस्था के लिए और आम लोगों के लिए काफी फायदे की बात है। वहीं दोस्तों, एक रिपोर्ट के मुताबिक lithium का भंडार मिलने से इलेक्ट्रिक गाड़ियों की लागत में काफी कमी आ सकती है और इससे इलेक्ट्रिक व्हीकल के मार्केट और उनके ग्राहकों को आने वाले समय में काफी फायदा हो सकता है। दोस्तों, विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार साल 2050 तक lithium धातु की वैश्विक मांग 500 प्रतिशत तक बढ़ सकती है। फिलहाल 21 मिलियन टन के साथ बोलीविया दुनिया का सबसे बड़ा भंडार वाला देश है और वहीं इसके बाद अर्जेंटीना, चिली, अमेरिका और चाइना में भी इसके बड़े भंडार हैं। क्वार्ट्ज की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत के पास दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा lithium का भंडार है। हालांकि 5.1 टन lithium भंडार के साथ चाइना का वैश्विक बाजार में एकाधिकार बना हुआ है। वहीं दोस्तों, आप जानते होंगे कि चाइना इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के मैन्युफैक्चरिंग में भी किंग है, इसीलिए उसका इस बाजार में भी सिक्का चलता है और भारत भी अपने कुल lithium आयात का तिरपन दशमलव सात छह फीसदी हिस्सा चाइना से ही खरीदता है। दोस्तों, साल 2020-21 में भारत ने 6000 करोड़ रुपए से ज्यादा के मूल्य के lithium का आयात किया था और इसमें से करीब 3500 करोड़ रुपए से ज्यादा के मूल्य का lithium चाइना से ही खरीदा गया था। वहीं इस लिहाज से भी देखें तो राजस्थान में lithium का अपार भंडार मिलना न केवल प्रदेश के लिए बल्कि देश की अर्थव्यवस्था के लिए भी फायदे की बात है।
दोस्तों, आपको बता दें कि lithium दुनिया की सबसे नर्म और हल्की धातु है और वहीं सब्जी की चाकू से काटे जाने के लिए पर्याप्त नरम भी है और पानी में डालने पर तैरने के लिए पर्याप्त हल्की भी है ये। वहीं ये केमिकल एनर्जी को स्टोर भी करती है और इसे इलेक्ट्रिक एनर्जी में बदल देती है। वैसे lithium आज हर घर में चार्जेबल इलेक्ट्रॉनिक और बैटरी से चलने वाले गैजेट्स में भी मौजूद है और इसी वजह से दुनिया भर में lithium की जबरदस्त मांग है और इसीलिए इसे व्हाइट गोल्ड भी कहा जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और साथ में चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।